बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हार्वर्ड एकेडमी की तरफ से आपको welcome कहते हैं। हार्वर्ड एकेडमी अपने डिफरेंट ऑनलाइन कोर्सेज जिनसे आप मुख्तलिफ़ कम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स, सिविल सर्विस के एग्ज़ाम की ऑनलाइन तैयारी www.harvardacademy.com पे अवेलेबल कोर्सेज़ के ज़रिए से कर सकते हैं। आज हम अपने एक नए कोर्स का आगाज़ कर रहे हैं जो स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के एक्ट से शुरू करेंगे और ये Professional Part है। अगर आप आ, बैंक की किसी जॉब के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, specially State Bank of Pakistan और नेशनल बैंक में अगर कोई जॉब आप अप्लाई करना चाहते हैं तो आ, ये एक्ट बुनियादी हैसियत रखता है जिससे आप बैंकिंग के जितने भी कवानीन हैं या बैंककारी का जितना भी एक सेटअप चलता है उसको समझने के लिए इंतहाई ज़रूरी है। तो आज हमारा ये लेक्चर है फर्स्ट और ये जो हमारी जो इसके कवानीन हैं, जो नोटिफिकेशंस हैं, जो सर्कुलर्स हैं, उनको पढ़ने समझने से आपकी एग्ज़ाम के साथ साथ इंटरव्यू की भी अच्छे तरीके से तैयारी होगी और इंटरव्यू में आप प्रोफेशनली अपने क्वेश्चंस को जो है वो आंसर कर सकते हैं और जो बैंक के अंदर डिफरेंट फंक्शंस होते हैं उनको आप आसानी से समझ सकते हैं। सो बिस्मिल्लाह पढ़ते हैं। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमारी मदद फरमाए, इस कोर्स में हम आसानी से इसको समझ भी सकें और फर्दर जो इससे हम इल्म हासिल करना चाहते हैं वो हमें याद भी रहे और उस पर हम आसानी से जो है फर्दर जो हमारा मकसद है उसमें भी कामयाबी हो। सो एन एक्ट, सबसे पहले तो आपने ये याद रखना है कि ये 33 एक्ट ऑफ 1956 है, यानी कि जब भी कोई आ, साल शुरू होता है तो उसके अंदर पार्लियामेंट जितने भी कवानीन एक्ट की शक्ल में पास करती है तो उनका एक नंबर लगता है वन टू थ्री फोर। सो जो 1956 का जो SBP का एक्ट था ये 33 नंबर पे आया था। इसका नंबर कौन सा है? 33 1956 का। और अब अगला समझना मकसद ज़रूरी ये है कि ये जो एक्ट लाया गया ये असल में स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के फंक्शन करने के लिए, उसको खड़ा करने के लिए या उसको इनकारपोरेट करने के लिए या गवर्नमेंट की मशीनरी के अंदर ऐसे बैंक को फंक्शनिंग के लिए खड़ा करने के लिए जो इस कानून की सहारे की ज़रूरत थी वो ये एक्ट था। सो, हमने ये भी समझना है कि an act to provide for the establishment of the State Bank of Pakistan. So मकसद इस एक्ट का क्या था कि पाकिस्तान में स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान को इस्टेब्लिश किया जाए, सही है। और where is it is necessary to provide the for the constitution of State Bank of Pakistan to achieve domestic price stability. अब यहाँ पे पर्पज़ आ जाते हैं कि हम ये जो बैंक एक सेटअप करते हैं या bank state State Bank of Pakistan लाया गया, इसका मेन मकसद क्या था जो आपको एक पेज की शक्ल में याद होने चाहिए चंद एक। सबसे पहले तो है डोमेस्टिक प्राइस स्टेबिलिटी। ये बड़ा एक डीप फंक्शनिंग एलिमेंट है। प्राइस स्टेबिलिटी कोई नॉर्मल चीज़ नहीं है। जब भी आप देखें, let's suppose एक एरिया है, एक कंपनी है, उसके अंदर दस एम्प्लॉयज़ काम करते हैं, और यहाँ पे मार्केट है और उसमें कुछ चीज़ें हैं। अब हम बाकी सारी चीज़ों को भूल जाते हैं। अब जब यहाँ पे जो एम्प्लॉयज़ हैं इनको अगर दस हज़ार तनख्वाह आती है तो वो एक चंक ऑफ जो कमोडिटीज़ हैं वो परचेज़ करते हैं। लेकिन इन्हीं लोगों की तनख्वाह अगर एक लाख हो जाए तो ये आसानी से जाके परचेज़ कर सकते हैं जितनी भी इनकी कीमत हो। सो प्रॉब्लम ही कोई नहीं है। बाकी इस बैंक के लोगों की तनख्वाहें तो बहुत बढ़ गई और इन्होंने आसानी से जाके परचेज़ करना शुरू कर दिया, जबकि यहाँ पे दूसरे जो लोग थे वो यहाँ पे चीज़ें परचेज़ नहीं कर पा रहे। सो क्या होता है कि जब आपके रुपए पैसे का कंट्रोल नहीं रहता लोगों के हाथों में आने से, तो चीज़ों की कीमत जितनी भी बढ़ती जाए वो आसानी से ले लेते हैं। फिर आपको क्या होता है कि मज़दूर तबका या हार्ड वर्क काम करने वाले लोग नहीं मिलते, क्योंकि आसानी से सबके पास बहुत ज़्यादा पैसा होता है और आसानी से मुनाफाखोरी हो सकती है, सारी प्राइसेस जितनी ऊपर चली जाए। सो ज़रूरी होता है कि इनकी तनख्वाहें, इनकी जो भी रिसोर्सेज हैं, इतनी एक लोगों के लिमिटेड रखे जाएँ कि मार्केट के अंदर जो सारी चीज़ें हैं वो सारे लोग आसानी से परचेज़ कर सकें, कहीं ये ना हो कि उनकी प्राइस हाइक होती जाए। सो प्राइस को स्टेबल रखने के लिए जो मार्केट के अंदर पैसा है उसको भी कंट्रोल करना पड़ता है। अगर बहुत ज़्यादा पैसा मार्केट के अंदर आ जाए तो चीज़ों की डिमांड भी बढ़ जाती है और उनका इन्फ्लेशन भी बढ़ जाता है, यानी कि उनकी कीमतें भी बढ़ जाती है। सो बैंक वो इदारा है या वो एक स्टेचुटरी बॉडी है जो इन प्राइसेस को कंट्रोल करने के लिए मुख्तलिफ़ अपनी पॉलिसीज़ की इम्प्लीमेंटेशन और उनकी लेके आते रहते हैं। By way of regulating monetary and credit system. Monetary system कौन सा होता है? क्रेडिट सिस्टम होता है। इनको बहुत डिटेल से हम पढ़ेंगे। क्रेडिट यही है उधार वाला खाता, और मॉनेटरी सिस्टम यही है कि जो आपके पास पैसा है किस तरीके से हमने लोगों से पैसा वापस लेके आना है। अगर लोगों के पास पैसा कम आ गया तो हमने कैसे बैंक से या गवर्नमेंट से पैसा जो है मार्केट में लेके आना ताकि इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ जनरेट हो सकें। ये एक डीप फिनोमिनाज हैं जो वक्तन फ़वक्तन हम आगे चल के एग्जांपल्स भी करते जाएंगे तो आपको ये चीज़ें समझ आना शुरू हो जाएंगी अगर आपका प्रोफेशन जो है इकोनॉमिक्स या कॉमर्स और मैनेजमेंट साइंसेज का नहीं है। सो ये कौन से सिस्टम लेके आते हैं? मॉनेटरी और credit system of Pakistan without prejudice to said primary objective contribute to the stability of the financial system. मकसद क्या होता है? स्टेबिलिटी कायम रखना और जो पाकिस्तान का फाइनेंशियल सिस्टम है उसको इस तरीके से लेके चलना and supporting the general economic policies of the federal government के जो वफाकी हुकूमत है वो वक्तन फ़वक्तन जितने भी फैसले लेती है उसको सपोर्ट करना और इकोनॉमिक पॉलिसीज़ को इम्प्लीमेंट करना भी और डिवाइज़ करना भी, ये सारा काम जो है State Bank of Pakistan implementation body होती है। गवर्नमेंट डिसीजन लेती है, उनको इम्प्लीमेंट किसने करना होता है। जो फाइनेंस का एरिया होता है, जो पैसे का लेन देन का मामला होता है, उसको कौन हैंडल करता है? State Bank of Pakistan.
To foster development and fuller utilization of the country's productive resources. असल मकसद क्या होता है कि इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ को ज़्यादा से ज़्यादा जनरेट करना, डेवलपमेंट के काम को बढ़ाना और जो लोगों के पास गुड्स प्रोड्यूस करने की, सर्विसेज रेंडर करने की जो सलाहियतें या रिसोर्सेज मौजूद हैं उनको सही तरीके से इम्प्लीमेंट करवाना, ये सारा का सारा ऑब्जेक्टिव होता है या वो ऑब्जेक्टिव था जिससे, जिसकी वजह से स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान को कायम किया गया। तो अब अगेन अगर हम समरी करें तो मकसद क्या था? डोमेस्टिक प्राइस स्टेबिलिटी किस तरीके से लेके आ सकते हैं, मॉनेटरी और क्रेडिट सिस्टम ऑफ पाकिस्तान से। फिर जो ऑब्जेक्टिव सपोर्ट कर रही होती हैं, ये जो गवर्नमेंट जो फाइनेंशियल सिस्टम है या जो स्टेबिलिटी है मुल्क के अंदर लेके आना, आ, ये सारा का सारा इसका काम होता है। ये कैसे मुमकिन हो सकता है? जो फेडरल गवर्नमेंट के डिसीजंस होते हैं उनको ये सपोर्ट करता है और उसको इम्प्लीमेंट करता है। और किस लिए किया जाता है? ताकि डेवलपमेंट और यूटिलाइजेशन जो प्रोडक्शन के या जो रिसोर्सेज अवेलेबल हैं उनको फुली यूटिलाइज़ किया जा सके या उनको बरूए कार लाया जा सके। ये मेन फंक्शन है स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान का। तो जितनी भी आप आगे फर्दर जाके पॉलिसीज़ देखेंगे, उनके सर्कुलर देखेंगे, उनके ऑर्डर देखेंगे, तो वो इसी हिरार्की के अंदर ही घूम रहे होंगे। It is hereby enacted as follow. तो ये इस एक्ट का नाम क्या है, कब से ये इम्प्लीमेंट होगा और इसकी एप्लीकेशन, ये भी जानना ज़रूरी है। कोई भी एक्ट होता है या कोई ऑर्डिनेंस होता है उसके बारे में प्रिलिमिनरी यही सेक्शन वन टू वन बता रहा होता है। शॉर्ट टाइटल इसका क्या होगा? नंबर वन क्या है? This act may be cited as the State Bank of Pakistan Act 1956। इसका टाइटल क्या है? State Bank of Pakistan Act 1956। ये सवाल अक्सर पूछा भी जा सकता है। और ये अप्लाई कहाँ पे होगा? एक्सटेंड, एक्सटेंशन इसकी कहाँ पे, कहाँ कहाँ तक होगा? ये है पूरे पाकिस्तान में स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की पावर्स है और हर जगह पे अप्लाई होगा। फर्दर क्या है? It shall come into force at once, ये फ़ौरन से अप्लाई हो जाएगा, यानी कि 1956 को पास हुआ उसी वक्त। लेकिन जो सेक्शन 46 है वो कहाँ से अप्लाई होगा? वो मई, मई 1948 से अप्लाई होगा। बाकी सारा एक्ट इसी डेट को जब ये पास हुआ उसके बाद अप्लाई होगा। अच्छा, किसी भी एक्ट को, ऑर्डिनेंस को समझने के लिए उसके अंदर जितनी भी वर्डिंग यूज़ हुई होती है उससे कुछ ख़ास स्पेसिफिक हमने मानी लेने होते हैं, तभी हम उस एक्ट को जितनी बातें की गई होती हैं या जो समझाना मकसद होता है वो समझ सकते हैं। सो डेफिनेशंस का एरिया ऐसा है जो हमारे पूरे बाकी सेक्शंस के अंदर डिस्कशंस होती हैं, चैप्टर्स के अंदर डिस्कशंस होती हैं, उनसे एग्जैक्टली जो राइटर या जो लिखा हुआ मवाद है उसका मतलब समझने के लिए हमें ये शॉर्ट डेफिनेशंस का समझना ज़रूरी है। जो पहली है वो ओमिटेड है, डबल ए पे है, एडवांस डिग्री। एडवांस डिग्री से मुराद क्वालिफिकेशन से मुतालिक है, मीन्स पोस्ट ग्रेजुएट क्वालिफिकेशन, यानी मास्टर या इसके बाद की जितनी भी क्वालिफिकेशन हैं उनको एडवांस डिग्री कहेंगे।
नेक्स्ट डेफिनेशन जो है approved foreign exchange. Foreign exchange यहाँ पे देखिए स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान में आप जाएँ या सेंट्रल बैंक किसी में भी जाएँ तो आप किसी भी करेंसी को आपस में चेंज कर सकते हैं, यानी कि डॉलर को रुपी में कन्वर्ट कर सकते हैं। अगर रुपी है तो डॉलर में जाके आप कन्वर्ट कर सकते हैं, डॉलर परचेज़ करने हों, और अगर आपके पास डॉलर हो तो रुपी में कन्वर्ट कर, कन्वर्ट कर सकते हैं। या जो दूसरे कंट्रीज़ हैं जिनके साथ जो लिस्टेड हैं, यानी कि जो करेंसी का आपस में इंटरचेंज पॉसिबल है, कोई ऐसा कंट्री जो पाकिस्तान ने रिकॉग्नाइज ना किया हो उसकी करेंसी को भी डेफिनेटली वो अप्रूव्ड फॉरेन एक्सचेंज में नहीं आएगा। तो वो जितने ममालिक जिनकी करेंसीज मेंटेन किए गए होंगे उनको क्या कहेंगे, अप्रूव्ड फॉरेन एक्सचेंज। इससे मुराद क्या है, currencies declared as such by the notification under section 19। तो ये जितने भी करेंसीज अप्रूव्ड फॉरेन एक्सचेंज में आएंगे उनको सेक्शन 19 के मुताबिक डिक्लेयर किया जाएगा। नेक्स्ट डेफिनेशन है द बैंक। बैंक से मुराद यहाँ पे जब भी जिक्र होगा द बैंक से मुराद है state bank of Pakistan. Bank notes से मुराद है, नोट्स आपने तो देखे हैं कि जब भी हम कहते हैं कि ये नोट दस रुपये का है, बीस का है, हंड्रेड का है, फिफ्टी का है, लाख का है, जो भी जितने नोट भी आप कोई कंट्री बनाना चाहता है, सो लाख का तो वैसे नहीं होता, तो जितने भी नोट हैं अगर कोई स्टेट बनाना चाहती है एस बी पी अगर गवर्नमेंट के फैसले के बाद अगर करना भी चाहता है तो कर सकता है। सो नोट वो है जो किसी करेंसी की अमाउंट को शो करता है, means notes made and issued by the bank in accordance with the section 24। तो ये जो नोट्स बनते हैं ये कैसे बनते हैं, सेक्शन 24 ऑथराइज करता है and include currency notes of the government of Pakistan issued by the bank. तो यहाँ पे बैंक नोट से मुराद पाकिस्तान के करेंसी नोट्स हैं और ये सेक्शन 24 के तहत इसको पावर्स है स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के वो बना सकता है। अच्छा, इसके बाद नेक्स्ट डेफिनेशन है बोर्ड। बोर्ड से मुराद क्या है, means the board of directors. और बोर्ड ऑफ डायरेक्टर कौन से, द बैंक. द बैंक कौन है, स्टेट बैंक। स्टेट बैंक के जो डायरेक्टर्स हैं या बोर्ड ऑफ डायरेक्टर, उसको एक चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर या गवर्नर जो भी उसको हेड करता है, तो उसके नीचे जितने डायरेक्टर्स होते हैं वो एक डिसीजन मेकिंग बॉडी होती है, डायरेक्टर्स प्लस वो, तो उनके जितने भी डिस्कशन होती है डिसीजन मेकिंग में फर्दर जो है वो एक मीटिंग वगैरह होती है। जिस तरीके से कैबिनेट होती है और वो अपने गवर्नमेंट के फैसले कर रही होती है, इस तरीके से स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने अगर कोई फैसले करने हैं तो गवर्नर जो है अपने डायरेक्टर्स के साथ मिलके ये डिसीजन करता है। अब आ जाती है नेक्स्ट डेफिनेशन कोऑपरेटिव बैंक। तो ये कोऑपरेटिव बैंक को अगर आपने याद रखना है तो कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ एक्ट 1912 को आपने याद रखना होगा कि जितनी भी कोऑपरेशन के लिए सोसाइटीज़ इस्टेब्लिश की गई होती हैं उसके लिए एक्ट 1912 है जो उसको एडमिनिस्टर करता है या उसको पावर करता है किस तरीके से आपने कोऑपरेटिव सोसाइटी बनाना। लेकिन इसी तरीके से कोऑपरेटिव सोसाइटी का मकसद क्या है कि वेलफेयर के काम करना, और इसी तरह से उनके जितने मॉनेटरी एरियाज़ हैं या मनी को कंट्रोल करने या उसको मेंटेन करने का जो है वो मॉनेटरी बैंक बनाए जाते हैं, यानी कि कोऑपरेटिव बैंक उसको कह सकते हैं। Mean Society registered under the Cooperative Societies Act 1912 or any other law for the time being in force in Pakistan relating to cooperative societies, the primary objective of which is to provide financial accommodation to its members. तो जितने भी कोऑपरेटिव सोसाइटी के मेंबर्स होते हैं या सोसाइटीज़ इस्टेब्लिश होती हैं, उनको फाइनेंशियली हेल्प आउट करने के लिए, फाइनेंस के मामलात को अकोमोडेट करने के लिए कोऑपरेटिव बैंक्स बनाए जाते हैं। नेक्स्ट डेफिनेशन है डिबेंचर। डिबेंचर निकला कहाँ से? डेट से निकला है, D E B T. Debt का मतलब होता है कर्ज। अगर फ़र्ज़ किया मुझे कर्ज़ चाहिए, मैं दस लोगों को या दोस्तों को या रिश्तेदारों को कहूँ कि मुझे हर बंदा एक एक हज़ार दे, तो वो मुझे एक हज़ार देते हैं, तो मैं उसके बदले में एक उनको सर्टिफिकेट दे देता हूँ और वो सर्टिफिकेट के ऊपर लिखा हुआ है इस डेट को मैंने इतनी अमाउंट एज ए डेट ली थी। तो ये क्या है, जो मेरे पास डेट आया एक हज़ार, मैंने इसके बदले में क्या दिया, एक सर्टिफिकेट जिसको कहते हैं debenture. So debenture include participation term certificate, जिसको पीटीसीज भी कहते हैं। अच्छा, इसके बाद नेक्स्ट डेफिनेशन है डेवलपमेंट फाइनेंस एक्टिविटी। इसको समझने के लिए आप देखें, एक एक वर्ड पे गौर करें। डेवलपमेंट से मुराद क्या है? कोई भी डेवलपमेंट का काम कर, अब कोई जगह पे आप प्लाट ले लेते हैं, वो बिल्कुल खंडरात टाइप होते हैं, उसके अंदर कोई ज़मीन नीचे होती है, कोई ऊपर होती है, तो फिर क्या कहते हैं, कुछ अमाउंट रेज़ की जाती है और वहाँ पे उस ज़मीन को बराबर किया जाता है, फिर उसको रेज़ किया जाता है, वहाँ पे फिर बिजली के कनेक्शन दिए जाते हैं, वहाँ पे फिर सड़कें बनाई जाती हैं, वहाँ पे फिर कुछ इस तरीके से डेवलपमेंट के काम किए जाते हैं। तो इसका मतलब क्या होता है, डेवलपमेंट करना। सो डेवलपमेंट क्या है, किसी चीज़ को जो इस्तेमाल के काबिल नहीं उसको इस्तेमाल के काबिल करना, बेहतर करना। तो फाइनेंस क्या है, पैसे का मामला, यानी कि फाइनेंस के मुताबिक कोई डेवलपमेंट करना। अगर फ़र्ज़ किया कोई बंजर ज़मीनें हैं, सेम ज़्यादा इलाके हैं, उसको बेहतर करना ताकि उससे पैसा कमा कमाया कमाया जा सके, तो एक्टिविटी ऐसा काम। सो डेवलपमेंट फाइनेंस एक्टिविटी ऐसे काम करने का कोई प्रोजेक्ट जिससे वहाँ से आप पैसा कमा सकें या फाइनेंस को जनरेट कर सकें। Means to undertake an activity to promote any activity of any priority sector such as agriculture, small and medium enterprises, housing and other sectors. ये मुख्तलिफ सेक्टर्स हैं जिनमें आप डेवलपमेंट फाइनेंस एक्टिविटी के प्रोजेक्ट कर सकते हैं या एक्टिविटीज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट हमारी डेफिनेशन है डायरेक्टर। डायरेक्टर से मुराद क्या है, means a director for the time being of the bank, यानी कि स्टेट बैंक का अगर कोई डायरेक्टर वक्तन फ़वक्तन रहा है तो उसको हम डायरेक्टर कहेंगे। बाकी कोई भी डायरेक्टर है वो इस ज़मन में डायरेक्टर नहीं आएगा। यहाँ पे डायरेक्टर का कभी कभी भी जिक्र आए तो स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान का कोई डायरेक्टर अगर रह चुका है तो गवर्नर से मुराद भी सेम है। इसी तरीके से डिप्टी गवर्नर का मतलब भी वही है कि जो स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान का कभी गवर्नर रहा हो, डिप्टी गवर्नर हो, means respectively the governor, deputy governor of the bank. तो दी बैंक से मुराद the State Bank of Pakistan है। नेक्स्ट डेफिनेशन है इंटरनेशनल रिजर्व्स। तो इंटरनेशनली जब भी आप ट्रेड करते हैं तो जितनी आप चीज़ें मंगवाते हैं उसके ज़मन में बैंक में आपके पास पैसा होना चाहिए, वो आपने रिज़र्व मेंटेन किए होते हैं, आपको वो शो करने होते हैं, वो पैसा इजाफी पैसा है जिससे आप इंपोर्ट्स करते हैं। International reserve means the bank Banks foreign exchange reserve, यानी कि फॉरेन एक्सचेंज के लिए जो आपने रिजर्व मेंटेन किए हुए हैं, ताकि जब आप कभी कोई चीज़ परचेज़ करें और आपने दूसरे करेंसी में उसकी पेमेंट करनी हो तो वो आपके पास हमें अमाउंट्स अवेलेबल हो। नेक्स्ट डेफिनेशन है लोन्स एंड एडवांसेस। तो लोन्स एंड एडवांसेस आपको पता है, अगर आप सर्विंग हैं या कहीं पे भी आप काम कर रहे हैं तो आपको पता होगा कि जब कभी आप किसी बैंक से पैसा लेते हैं तो उसको लोन कहते हैं, और एडवांस से मुराद आप जो काम कर रहे हैं उसके बदले में जो पैसा आपको मिलना है उसका कुछ हिस्सा पहले आपको मिल जाए तो उसको क्या कहते हैं, एडवांसेस। लोन के बदले में आपने सर्विसेज नहीं देनी, वो आपने पैसा लिया पैसा ही वापस करना है। जबकि एडवांसेस का क्या है, आपने पैसा ले लिया उसके बदले में आपने सर्विसेज देनी। Includes finances provided on the basis of participation in profit and loss, markup in price, leasing, hire purchase और अदरवाइज, ये सारी चीज़ें उसमें आती हैं। नेक्स्ट है डेफिनेशन ओमिटेड है। नेक्स्ट है डेफिनेशन मेंबर। मेंबर से मुराद क्या है, means member of the time being of the monetary policy committee, यानी कि मॉनेटरी पॉलिसी अगर कोई मनी को कंट्रोल करने के लिए बनाई जाती है, उसकी कोई कमेटी इस्टेब्लिश की जाती है, तो जो भी उसके अंदर लोग होते हैं जिनको उसका मेंबर बनाया जाता है उसमें से हर एक को मेंबर कहेंगे। तो मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी का जो मेंबर होगा उसको क्या कहते हैं, member. Monetary liabilities, monetary money monetary से मुराद पैसा, पैसे, मनी, लाइबिलिटी जिम्मेदारियाँ, वो वाजिबुल अदा जो आपने पे बैक करने हैं। तो ये कौन से होते हैं, जब भी आप कोई कंपनी बनाते हैं, ऑर्गेनाइजेशन बनाते हैं या घर बनाते हैं, आपने लोगों से कुछ लोन ले लेते हैं, बैंक से ले लेते हैं, गवर्नमेंट से ले लेते हैं मुख्तलिफ, वो पैसा जो आपने लिया हो और बाद में पे करना हो उसको क्या कहते हैं, मॉनेटरी लाइबिलिटीज़। तो जब स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की बात करें तो गवर्नमेंट की जितनी भी कुछ लाइबिलिटीज़ हैं, गवर्नमेंट ने रेज़ किए होते हैं फंड, पैसा लिया होता है, तो जो गवर्नमेंट ने पे करना होगा वो सेटलमेंट कौन करेगा, State Bank of, State Bank of Pakistan. So monetary liabilities किसकी हैं, जो उस कंट्री का जो बैंक हैंडल कर रहा है उस स्टेट की जिम्मेदारियां या वाजिबुल अदा। Means the total liabilities of the bank as reflected in the annual audit, audit, uh, audited financial statements at the balance uh, sheet uh, date as as reduced by the sum of the following liabilities of the same date namely, यानी कि इसमें क्या क्या चीज़ें हो सकती हैं, deposits of the government, government के जितने डिपॉजिट्स uh, अगर किसी बैंक में किए गए हैं, ज़ाहिर बात है जितने भी गवर्नमेंट की अर्निंग होती हैं वो स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान में आएंगी। तो स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान को अगर हम एंटिटी करें तो जितने भी डिपॉजिट्स गवर्नमेंट ने बैंक के अंदर रखे हैं वो भी बैंक ने पे बैक गवर्नमेंट को करने हैं। Amounts owing to the International Monetary Fund, World Bank, Asian Development Bank और अदर सच इंस्टीट्यूशन। बाकी भी जिस जिस तरीके से एक गवर्नमेंट पैसा रखती है, आईएमएफ रख सकती है, वर्ल्ड बैंक रख सकता है, इस तरीके जिस तरीके से अभी सऊदी अरब ने पाकिस्तान के रिजर्व रिजर्व में पैसा रखा, तो ऐसा जो पैसा आया होता है उसको लाइबिलिटी करना। Deposits of foreign central banks और सॉवरेन वेल्थ फंड, इसी तरीके से बाकी जो फ्रेंड कंट्रीज़ होते हैं ज़रूरत के वक्त आपके पास डिपॉजिट्स रख सकते हैं, वो भी आपकी लाइबिलिटीज हैं। Utilize swap lines of the foreign central bank, किसी सेंट्रल बैंक के साथ स्वैप किए हुए हैं तो वो आपकी लाइबिलिटी है जो आपने पे बैक करनी है, तो डेफिनेटली वो भी आपकी मॉनेटरी लाइबिलिटीज़ में आएंगी। Balances of the participants, central banks under any clearing union. Clearing union बनी बनाई हुई है और कुछ आपने चीज़ें मंगवाई हैं और अल्टीमेटली गवर्नमेंट ने उसकी पेमेंट करनी, तो वो जितनी लाइबिलिटीज़ पे करनी होंगी वो भी इसी में आएंगी। तो ये हमारा सेशन चलता रहेगा। ये आज का हमारा पहला लेक्चर था। आपने अभी जितने भी लेक्चर डे टू डे आए उसमें कोई गैप नहीं देना। जितनी डेली की चीज़ें हों उनको आप रीड आउट करें। जब लेक्चर हो जाए तो दो तीन दफ़ा उन चीज़ों को रीड आउट करें, तो आहिस्ता आहिस्ता वो चीज़ें आपके माइंड में अपनी जगह बना लेंगे। तो अल्टीमेटली जब हम ये अपना जो लॉ होता है निस्बतन थोड़ा सा मुश्किल होता है, क्योंकि इसके अंदर जो टर्मिनोलॉजीज़ होती हैं, जो वर्ड्स होते हैं, वो नॉर्मली हम बुक्स में नहीं देखते। तो इसको आसानी से अगर आप समझना चाहते हैं, लेके चलना चाहते हैं, तो आपने डेली का लेक्चर जो हो उसको अच्छे तरीके से रिपीट करें, उसको एक दो दफ़ा रीड आउट करें, तो आप आसानी से कर सकते हैं। बाकी जितने भी लेक्चर्स अवेलेबल होंगे वो हमारी website W W W dot Harvard academy dot com पर अवेलेबल होंगे। मज़ीद आपको कोई इन्फॉर्मेशन हो तो आप हमसे पूछना चाहें तो आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। ऑल the best, अल्लाह हाफिज़।